हेलो दोस्तों, जैसा कि आप लोग क्लास टेंथ से जो है अक्टूबर मंथ का एग्ज़ाम देने जा रहे हो और आपका पेपर जो है साइंस का हो रहा है, तो अभी के इस वीडियो में हम लोग जो है ना साइंस का सब्जेक्टिव क्वेश्चन का आंसर की आपको बताएंगे। साथ में ये भी बताएंगे कि इसका पीडीएफ आप कहां से डाउनलोड कर पाइएगा और सौ परसेंट यही क्वेश्चन पूछा जाएगा आपके पेपर में, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन आंसर की ओर, सीधे हम लोग बढ़ेंगे आगे, ठीक है। तो चलिए हम लोग आपको पहले दिखा देते हैं क्वेश्चन वगैरह किस टाइप से आपके एग्जाम में पूछा जाएगा सब्जेक्टिव में, क्योंकि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का जो आंसर की था ना वो मैंने पिछले वीडियो में आपको बता दिया था। अगर आपने नहीं देखा है ना, सभी सब्जेक्ट का जो है ना ऑल सब्जेक्ट जितना भी tenth class, ninth class, twelfth class है, सभी का पेपर जो है अपलोड कर दिया गया है चैनल पे। आप लोग ना एक बार चैनल पे विजिट करके देखना, जिस भी क्लास का चाहिए, जिस भी सब्जेक्ट का आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो आप लोग जा करके जरूर चैनल पे विजिट कर लेना और ऑब्जेक्टिव का भी मिल जाएगा आपको। अब चलिए हम लोग प्रश्न देखते हैं। इसमें देखिए एक से लेकर के दस तक प्रश्न रहेगा, जिसमें से पाँच प्रश्नों का उत्तर देना होगा, जो कि दो मार्क्स के लिए आपका रहेगा। टोटल दस, दस नंबर इसमें मिलेगा। तो चलिए हम लोग जिस जिस क्वेश्चन का आंसर बताएंगे वो बता देते हैं। पहला का हम लोग बताएंगे प्रकाश के अपवर्तन के कितने नियम है, नियमों के लिखे, और हम लोग दो नंबर को छोड़ करके आगे आप क्वेश्चन दिखा देते हैं। अगर आपको बनाना हो तो बना लीजिएगा। हम तीन नंबर का बताएंगे कि प्रिज्म से होकर प्रकाश के अपवर्तन का किरण आलेख खींचे, तो हम तीन नंबर का भी आंसर बताने वाले हैं। और आगे आपका क्वेश्चन देखिएगा, यहाँ पर जो है ना पूछा गया है चार नंबर ये क्वेश्चन है, जीवाश्म ईंधन क्या है, इसके दो उपयोग लिखे उदाहरण, तो इसका भी आंसर बताने वाला हूँ। किण्वन क्या है और यह कहाँ होता है, तो इसका भी आंसर जो है मैं आपको बताने वाला हूँ। सॉरी, इन सभी का मैं बताने वाला नहीं हूँ, ठीक है। तो मैं आपको ना ही चार का बताऊँगा ना ही पाँच का बताऊँगा, सीधे जो आपको बताऊँगा ना ये बताऊंगा छः नंबर का श्वसन और प्रकाश संश्लेषण में अंतर स्पष्ट करें। सात नंबर का बताऊंगा पहला मीडियम में भोजन कैसे पहुंचता है। और आगे देखिए आप लोगों को आठ नंबर क्वेश्चन का आंसर बताऊंगा, संतुलित रासायनिक समीकरण क्या है, इसका एक उदाहरण दे। और नौ नंबर को छोड़ करके हम लोग आगे दस नंबर का बताएंगे वो ऑक्सीकारक क्या है। तो ये था आपका शॉर्ट क्वेश्चन। आप चलिए लॉन्ग क्वेश्चन भी आपको दिखा देते हैं। देखिए लॉन्ग क्वेश्चन जो है ना एक से लेकर के ग्यारह से पंद्रह तक रहेगा, जिसमें से तीन प्रश्न बनना होगा, जो कि फाइव मार्क्स के लिए आपको आपका रहेगा, तो पंद्रह नंबर यहाँ से मिलेगा। दस नंबर शॉर्ट क्वेश्चन, टोटल पच्चीस नंबर आपका सब्जेक्टिव का भी हो गया। तो चलिए क्वेश्चन वगैरह दिखा देते हैं। तीनों क्वेश्चन का मैं आंसर बताऊंगा। पहला क्वेश्चन है धारावाही चालक के इर्द गिर्द चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है, उसे दिखाने के लिए ऑर्चर्ड जो ना स्टार के प्रयोग का वर्णन करें। बारह नंबर रहेगा जस्ता के मुख्य अयस्क के नाम लिखे, जस्ता का उनके अयस्क से निष्कर्षण वर्णन करें। आगे रहेगा तो तेरह नंबर तंत्रिका तंत्रिका तंत्र को नामांकित चित्र के साथ समझाइए। तो चलिए सीधे बताते हैं आपको आंसर। और आप लोगों से रिक्वेस्ट रहेगा, हमारे चैनल को अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया ना तो कर लीजिए, क्योंकि आपको जो है ना सभी सब्जेक्ट का पेपर यहाँ पर दिया जाता है। और जो आपका फाइनल एग्जाम होने वाला है दो हज़ार चौबीस में, उसमें भी आपको जो है ना इसी चैनल के माध्यम से आपको पेपर दिया जाएगा, ठीक है। तो चलिए अभी हम लोग देख लेते हैं एक नंबर का आंसर जो होगा ना, पहला क्वेश्चन का आंसर होगा ये।
प्रकाश के प्रकाश के एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाने पर उसकी दिशा में होने वाले परिवर्तन की घटना को प्रकाश का अपवर्तन कहेंगे। इसका नियम दो है। पहला नियम है आपतित किरण, परावर्तित किरण और आपतन बिंदु पर डाला गया विलंब तीनों एक ही तल में होता है। दूसरा पॉइंट लिखिएगा, प्रकाश के किसी खास रंग के लिए आपतन कोण की जया तथा अपवर्तन कोण की जया एक निश्चित अनुपात में होती है, जिसका जिसे हम लोग अपवर्तनांक कहते हैं। इस नियम को स्नेल का नियम भी कहा जाता है, जो कि आपको फॉर्मूला वगैरह याद होगा, साइन आई बटे जो ना साइन are होता है, ठीक है। तो ये पता होना चाहिए। चलिए मैंने पहला क्वेश्चन का आंसर बता दिया, आप लोग स्क्रीनशॉट भी लेना चाहिएगा तो ले लीजिए। अब है तीन नंबर क्वेश्चन, क्वेश्चन का आंसर, जब प्रकाश, जब सूर्य का प्रकाश जब सूर्य का प्रकाश श्वेत प्रकाश की किसी प्रिज्म से होकर गुजरता है तो वह शांत रंगों में विक्षेपित हो जाता है। तो ये रहा डायग्राम, अगर डायग्राम भी बनाना चाहिएगा तो डायग्राम बना दीजिएगा, क्योंकि इससे ज़्यादा नंबर आपको मिलने वाला है, ठीक है। तो चलिए आगे हम लोग इसमें थोड़ा सा और आप लोग एक ऐड कर दीजिएगा। श्वेत प्रकाश का प्रिज्म द्वारा सात रंगों में विभक्त होना प्रकाश का विक्षेपण कहलाता है। ये सात रंग बैंगनी रंग, नीला, आसमानी, हरा, पीला, नारंगी और लाल, ये सब होता है। लाल वर्ण की किरणों का विचलन न्यूनतम और बैंगनी वर्णों का किरण जो है ना विचलन महत्तम होता है। तो उन रंगों का, उन रंगों को एक पर्दा पर उतारा जा सकता है या फिर इसे हम लोग वर्ण पट भी कह सकते हैं, ठीक है। तो चलिए ये क्वेश्चन का आंसर के लेना चाहिए, स्क्रीनशॉट लेना चाहिएगा तो ले लीजिए। चलिए आगे आप लोगों को दिखाते हैं आठ नंबर क्वेश्चन का आंसर की, ठीक है। देखिए आठ नंबर कराने से पहले हम आपको छः नंबर करा देते हैं, क्योंकि छः नंबर हम लोग आगे दे दिए थे। चलिए छः नंबर का जो आंसर होगा ना, देखिएगा क्या क्या है। तो छः नंबर का आंसर में आपको श्वसन और प्रकाश संश्लेषण में अंतर लिखना था, तो पहला पॉइंट दीजिएगा। इस प्रकार से आप लोग बना लीजिएगा डायग्राम जो बनाया गया है, ठीक है। तो इस प्रकार से बनाकर ही लिखिएगा। जैसे कि पहला लिखिएगा श्वसन एक विखंड, विखंडात्मक प्रतिक्रिया है, और इसमें लिखना है कि प्रकाश संश्लेषण एक रचनात्मक अभिक्रिया है। तीन नंबर, दूसरा नंबर लिखना श्वसन में ग्लूकोज एवं ऑक्सीजन के को जो ना सब, सब, सब ट्रेंट के रूप में उपयोग करते हैं। लेकिन दूसरा पॉइंट में लिखना है कि प्रकाश संश्लेषण में सी ओ टू एवं जल को सब ट्रेंट के रूप में उपयोग करते हैं, ठीक है। आगे लिखिएगा तीसरा पॉइंट है करके आप लोग कि श्वसन सीओ, श्वसन से सी ओ टू और एच टू ओ जो है ना अंतो उत्पाद के रूप में बनेंगे। और तो इसमें लिखना प्रकाश संश्लेषण में कि प्रकाश संश्लेषण में ग्लूकोज का एक सी ओ टू अंतो उत्पाद के रूप में बनेंगे, ठीक है। तो चलिए आगे सात नंबर का लिखिएगा। सात नंबर क्वेश्चन यहाँ से आपका है, पूछा गया कि पूछा गया था पैरामीशियम के बारे में, तो लिख दीजिएगा पैरामीशियम एक कोशिकीय प्रोटोजोआ संघ की का प्रणाली है। इसमें जो है ना सत्य केंद्रक का अभाव होता है या सिलिया की सहायता से गति करता है। ये साइटोपाइज नामक अंग से अपशिष्ट पदार्थों को त्याग करता है, ठीक है। तो ये मैंने आपको बता दिया। आप चलिए और भी क्वेश्चन आपका यहाँ से था आठ नंबर, तो आठ नंबर का भी बता देते हैं जल्दी जल्दी। स्क्रीनशॉट लेना चाहिएगा ना तो इसका ले लीजिए, इसका ले लीजिए छः नंबर का, फिर सात नंबर का भी ले लीजिए, ठीक है, ले लियो ना आप। चलो आगे देखते हैं, आठ नंबर क्वेश्चन है।
इसका देखिएगा क्या होगा आंसर। आंसर होगा कि वैसा रासायनिक समीकरण संतुलित रासायनिक समीकरण कहला कहा जाता है जिसमें अभिकारक में परमाणु की संख्या प्रतिफलों के परमाणु की संख्या के बराबर होगा। जैसे कि एग्जाम्पल आप लोग यहाँ पर दे रहे हैं, जैसे कि two H two, two H two plus O two बराबर बनाया है टू एच टू, ठीक है, तो ये बना। उसी प्रकार से और इसमें देखिए इसमें क्या क्या बताया जा रहा है, अभिकारकों की परमाणु संख्या छः होगा और प्रतिफलों की संख्या छः होगा साथ में, या अतः या संतुलित समीकरण, क्योंकि क्या क्या होता है, अगर अभिकारक सेम है और प्रतिफल सेम है तो सेम होता है, ठीक है। तो छः आठ नंबर का आंसर जो है स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब दस नंबर क्वेश्चन है और इसका क्वेश्चन का आंसर होगा क्या, तो आंसर होगा कि वे पदार्थ जो किसी अन्य पदार्थ को ऑक्सीकृत करते हैं अपनी ऑक्सीक-, ऑक्सीकरण की क्षमता के क्षमता से अन्य पदार्थों के इलेक्ट्रॉनों को खींचकर ग्रहण कर लेते हैं, वह जो है ना अवकालक की प्रतिक्रिया की सहायता से करने वाले पदार्थ या जो पदार्थ इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है वो वो क्या कहलाएंगे, तो ये आपका हो गया, ठीक है। तो ये हो गया टू ओ टू चूँकि एच टू ओ टू चूँकि ओ थ्री चूँकि एच टू एस तो चूँकि एच एन ओ थ्री इत्यादि वगैरह, ठीक है। तो ले लीजिए आप लोग दस नंबर क्वेश्चन का आंसर की। चलिए दस नंबर हो गया। अब हम लोग ने आपको जो है मैंने शॉर्ट क्वेश्चन का आंसर की बता दिया। अब हमारा है फाइव मार्क्स वाला प्रश्न, और प्रश्न पहला था ग्यारह नंबर, जैसे कि प्रश्न है कि एक मोटे तथा लंबे तार ए बी को एक क्षैतिज गत्ते, गत्ते के टुकड़े, टुकड़े में जो है ना, चलिए पहले आंसर की आपको स्क्रीनशॉट लेने के लिए दिखा देते हैं। चलिए आप लोग ले लीजिएगा, जैसे कि आठ नंबर का ले लीजिए और दस नंबर का स्क्रीनशॉट, ठीक है, ले लिया ना आप। चलिए आगे हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं ये क्वेश्चन आपका, जैसे कि ग्यारह नंबर क्वेश्चन पूछा गया कि एक मोटे तथा लंबे तार, ये फाइव मार्क्स वाला होगा, पहले देख लीजिएगा, ठीक है। आप लोग ग्यारह नंबर से लेकर के जितना भी क्वेश्चन कराएंगे सारा फाइव मार्क्स का होगा। तो देखिए यही आंसर होगा कि ए, ए बी को एक क्षैतिज गत्ते के रूप में यानी काट के कार से होकर ऊर्ध्वाधर जो है ना चित्रानुसार व्यवस्थित किया जाता है। तार के सिरे ए, ए में जो है ना बैटरी के, के धन ध्रुव से तथा सिरे बी में जो है ना स्विच, स्विच एस से होकर बैटरी ग्रहण करता है। तो ध्रुव से जोड़ने पर तार में ध्रुव प्रवाहित होने लगती है। तो ये रहा डायग्राम, यहाँ पर डायग्राम भी आप लोग देखना चाहिएगा, तो ये ले बना लीजिएगा, ठीक है। चलिए तो इतना दूर पहले स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ग्यारह नंबर का ही इतना पॉइंट है। उसके बाद आगे आपको थोड़ा सा इतना और भी करना होगा आगे, तो जो जहाँ जहाँ मैं बोलूँगा ले लेना, ये ग्यारह नंबर का ही होगा। अब देखिए अगला है कि कपास सुई सुई के पत्तों पर रखने से उन स्थान पर चुंबकीय क्षेत्र की दिशा का पता लगता है। विभिन्न स्थानों पर सुई को दे रखने पर संकेंद्रित वृत्तों का प्रतिरूप या फिर पैटर्न मिलता है। अब अचालक ए बी ए बी से सिरो, ए बी सिरो से जुड़े बैटरी के ध्रुवों को पलट देते हैं। कंपास सुई को गत्ते पर विभिन्न जगह पर रखने से चुंबकीय क्षेत्र का पैटर्न पहले ही जैसा मिलता है, परंतु इस बार सुई विपरीत दिशा में घूमती है। तो चलिए ये रहा डायग्राम, डायग्राम भी आप लोग देखना चाहिएगा, देख लीजिए। और आ, मैंने आपको पॉइंट दिखा दिया, इतना इसका भी ले लीजिए, ये ग्यारह नंबर का आंसर है, स्क्रीनशॉट। आप चलिए थोड़ा सा इसमें और ले लीजिएगा, आप लोग थोड़ा सा लिख दीजिएगा धारा की दिशा एवं उससे संबंध चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में मैक्सवेल के दक्षिणी हस्त नियम से ज्ञात किया जा सकता है। तो मैं आपको जो है ना छोटा ऑल कर देता हूँ, अगर नहीं लिए हो तो चलिए ग्यारह नंबर ये पूरा है, इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहिएगा तो ले लीजिए, ठीक है। चलिए।
आगे हम लोग देखते हैं बारह नंबर का आंसर क्या होगा। तो बारह नंबर ये रहा हमारे सामने क्वेश्चन, क्वेश्चन आंसर है बारह नंबर की आयरन, जिंक, लैंड, कॉपर आदि संक्रियता श्रेणी के मध्य में पाए जाने वाले धातु हैं। प्रकृति में यह प्रायः सल्फाइड या कार्बोनेट के रूप में पाई जाती है। सल्फाइड या कार्बोनेट की तुलना में धातु को उसके ऑक्साइड के रूप में प्राप्त करना आसान है, अतः उपचयन से पहले धातु के सल्फाइड एवं कार्बोनेट के कार्बोनेट को धातु ऑक्साइड में परिणत करना जरूरी है। सल्फाइड अयस्क को वायु की उपस्थिति में अधिक ताप पर गर्म करने पर यह ऑक्साइड में बदल जाता है। इस प्रतिक्रिया को भंजन कहते हैं। कार्बोनेट अयस्क को सीमित वायु में अधिक ताप पर गर्म करने पर यह ऑक्साइड में बदल जाता है। या इस प्रतिक्रिया को निस्तापन कहा जाता है। जिंक के अयस्कों के भंजन एवं निस्पातन के समय निम्नलिखित अभिक्रिया बनती है। तो चलिए एक अभिक्रिया आप लोग यहाँ पर जो है ना ले लीजिएगा, ये कुछ अभिक्रिया वगैरह रहेगा, जैसे कि भंजन का अभिक्रिया ऊपर रहा है, इस प्रकार से आप लोग ये देख लेना, ठीक है। ये आप लोग ले लो स्क्रीनशॉट, और चलो पूरा मैं दे देता हूँ स्क्रीनशॉट लेने के लिए, इसका बारह नंबर का ले लिए हो ना। चलो आगे आगे जो है ना ये रहा तेरह नंबर क्वेश्चन, इसका आंसर की हम लोग तेरह नंबर का देखेंगे। देखिए इसमें क्या कहा गया था, तो तंत्रिका कोशिका का डायग्राम बनाने के लिए कहा गया था। तो पहले तो डायग्राम आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, थोड़ा सा डायग्राम का आप चलिए इसका ले लिए हो तो आप थोड़ा समझा देते हैं, जैसे कि चित्र वगैरह में जो दिया गया है उसके अकॉर्डिंग ही समझाएंगे आपको, और इसका भी बताएंगे स्क्रीनशॉट वगैरह लेने के लिए आपको, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर से आप लोग स्क्रीनशॉट लेते रहिएगा, आपको छोड़ना नहीं है। चलिए जैसे कि लिखना है लिखना है न्यूरॉन की संरचना। तो न्यूरॉन एक तारा आकार कोशिका कोशिका होता है जिसे साइटोन कहते हैं। साइटोन के अनेक प, पहले तंतुओं में से एक जो सबसे लंबा होता है अक्ष या एक्सॉन एक्सॉन कहलाता है। इसके अन्य शाखित और छोटे प्रवर्धन डेंट्रा डेंड्राइट डेंड्राइट कहलाते हैं। एक्सॉन अपने अंतिम छोर पर स्वयं शाखित हो जाते हैं, जो कि सूक्ष्म गांठ जैसी रचना जो है ना में प्राप्त होती है, जिसे सूत्र युग्म गांठें या साइनोटिक नोड्स नोब्स कहते हैं। एक्सॉन, ठीक है ना, एक्सॉन के चारों ओर श्वेत चर्बीदार पदार्थों का जो है ना आवरण होता है, जिसे मोडुली, ठीक है, मेडूरी मेडूर मेडूर, ठीक है, मेडुरली या फिर माइलिन, ठीक है, या फिर माइलिन शीथ कहते हैं। जहां माइलिन शीथ नहीं होते हैं मैरिन रेनवियर के नोड कहलाते हैं, ठीक है। यहाँ तक हो गया। आगे चलिए इसके आगे मैरून के आगे देख लेते हैं। यहाँ तक हमने क्या कर लिया, कहाँ तक हम तो, तो यहाँ तक। इसके बाद देखिए दो नोडर्स के बीच भाग, दो नोडर्स के बीच भाग को इंटर इंटरनोड कहते हैं। माइलिन सिल्ट के ऊपर पतली झिल्ली होती है जिसे यूरे न्यूरी न्यूरीलेमा कहते हैं। यह चपटी तथा लंबवत कोशिकाओं की बनी होती है जिसे स्वान, ठीक है, स्वान कोशिका कहते हैं। और उसके आगे है जब जब एक्सॉन बहुत लंबा होता है तो यह तंत्र वह तंत्रिका तंतु में कहलाता है, ठीक है। तो चलिए मैंने आपको टोटल बता दिया, स्क्रीनशॉट लेना चाहिएगा तो ये ले लीजिए, मैंने डायग्राम का बता ही दिया और इसका भी ले लीजिए। ये आपका कितना नंबर क्वेश्चन था, तो तेरह नंबर था, जो कि यहाँ पर भी लिखा गया है। तो दोस्तों मैंने आपको जो है सब्जेक्टिव का आंसर की बता दिया, ऑब्जेक्टिव का भी साइंस का सारा बता ही दिया है ना। तो आप लोग ना आ, क्या करना, आप लोग कमेंट बॉक्स में बताना जितना भी आप लोगों को पेपर चाहिए, ठीक है, जो भी पेपर चाहिए सभी का जो है ना ऑल क्वेश्चन का आंसर की जो है यूट्यूब पे अपलोड है, भी चैनल पे विजिट करो, वहाँ पर आपको सारा क्वेश्चन का आंसर की मिल जाएगा, ऑब्जेक्टिव का भी और सब्जेक्टिव का मैथ का भी डाल दिया गया है, ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव दोनों। और आगे आपको जिस भी सब्जेक्ट का चाहिए आप लोग जरूर बताना, जिस भी क्लास में आओ आप लोग कमेंट बॉक्स में बता देना, सभी क्लास का मैं आपको डाल दूंगा पीडीएफ, ठीक है। और एक चीज़ आपको बता देते हैं, अभी हम जो भी क्वेश्चन करवाए हैं ना ये सभी आपके फाइनल एग्जाम दो हज़ार चौबीस में भी पूछा जाएगा और आपका एग्जाम जो हो रहा है उसमें भी पूछा ही जाएगा अक्टूबर में, ठीक है। और एक चीज़ आप लोग जान लेना, आप लोगों के मन में बहुत सारा डाउट होगा कि सर यह क्वेश्चन फेक है या फिर रियल। तो देखो मैं बच्चों के साथ कभी भी गलत नहीं करता हूँ और मैं उनको डायरेक्ट बता देता हूँ या क्या है। तो देखो ये क्वेश्चन जो है ना पेपर आपको पता ही होगा कि बोर्ड द्वारा भेजा गया है बहुत पहले ही, जो कि बीस तारीख से पहले ही स्कूल या कॉलेज में भेज दिया गया था, तो मुझे जो है वहीं से मिला है। लेकिन मैं आपको बता दूँ ये क्वेश्चन सौ परसेंट ओरिजिनल है और सही है, पूछा ही जाएगा, एकदम गारंटी है। लेकिन फिर भी आप लोगों का एग्जाम छब्बीस अक्टूबर से स्टार्ट हो रहा है, तो आप लोग ना पच्चीस चौबीस या पच्चीस, चौबीस या फिर पच्चीस तारीख को क्या करना, हमारे चैनल पे विजिट जरूर करना। याद रखना आप लोग चौबीस या पच्चीस तारीख को फिर से पेपर डाला जाएगा। अगर यही पेपर डाला जाता है तो आप लोग इसी को लिख लेना, अगर दूसरा पेपर जब डाला जाएगा तो वो सौ परसेंट गारंटी के साथ बोलना सही ही होगा, ठीक है। तो आप लोग जरूर इसके लिए क्या करोगे, कैसे पता चलेगा आपको, तो आप लोग ना चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन को ऑल पे प्रेस कर लो, इससे वीडियो अपलोड होगा तो आपको पता चलेगा। और भी आपको आसानी बता देते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में WhatsApp Group और Telegram ग्रुप दोनों का लिंक डाला हुआ है, तो उससे जाकर के आराम से ज्वाइन कर लीजिए। WhatsApp Group का ज्वाइन कर लेना। अगर Telegram ग्रुप का लिंक नहीं काम करेगा ना तो चैनल का नाम जो Mithun Study Centre है सेम टेलीग्राम पे सर्च करना आएगा ग्रुप, उससे ज्वाइन कर लेना। और अगर इससे भी काम नहीं बनता है तो आप लोग डायरेक्ट मुझे जो है ना इस नंबर पर मैसेज करना, छः सौ छियानवे अंठानवे जीरो पंचानवे, ठीक है, छः सौ छियानवे अंठानवे जीरो पंचानवे, इस नंबर पे ना आप मेरे को हाय सर लिख करके अपना क्लास भी ज़रूर लिख देना, ताकि मैं आपको ज्वाइन कर दूंगा और वहाँ पर आपको सारा जानकारी मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए धन्यवाद, आप लोग वीडियो को लाइक कर लेना और आप जो भी सब्जेक्ट का क्वेश्चन चाहिए जरूर आप लोग बताना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।